टेख्र कोई में बहुत है उपका गाले मैं आपका जो डेटाबेस है वह कुण से मोड में कि रहे लिखा था कैंपने क्योंकि मेरे को आदत है तो अभी हम लोगों क्या करना है हमारा डेटाबेस मोड में इसको हमको किस में डालने कर तो यह जो भी यह आपरेशन आपका जब मेरा डेटाबेस अप्एंड रनिंग होता है तब का है कि डेटाबेस को डाउन करना पड़े और इसको अगर मैंने आप लोगों को बोला है कि जान डेटाबेस को डाउन कर लेता आप कर लो कि क्या कि सुनोगी कि मेरी जब तक मैं आपको इमेल पे नहीं दूंगा तब तक आप डेटाबेस को डाउन करोगी क्या है इमेल मतलब वाट्सप इमेल क्या है वाट्सप इस सम्धिंग डिफरेंगे इमेल मतलब इमेल इसको समझने क्लास शुरू होने के बाद में आप अपना लिस्नर पहले शुरू को कि अभी किसको स्टार्ट किया मैंने कि वर्चुल वाक्स को सर्वर स्टार्ट हो गया है वह ना हो रहा है हो रहा है तो आप लोग अपने सैट्रेडे संटे किदर बिताती हो अब बाहर ही करेंगे सब लोग बाहर किदर अब तो दूसरा माइक भी चालेगा आवास बतारी के आरी गया वह वह उदर भी गर्मट करो ना उदर का कि चालो है अब लोग कहां बात कर रहें और बाइक बंच करना दूसरा वह ला कि तुम ने जो भी तुमारा पुदा चिट्ता चला गए उसके अंदर कि अधर यह तुम दोनों ने अधर आए पार से नहीं कि ए ज़िए अधर ने जिए पर फिए पर पर कर दो हो गया ना बस पीडियाप में कर दो कर दो कि अधर का एक जूर्ला त्यला दे आड़ दा कि अधर मी दिलेला शेंगदाना यह तो आउंगे अधर कि अधर वूश अक्टे तैजा तुम सोन नींगाओ कि अधर काते सीज डीडियाओ कि मतलव इसके पहले जितना भी रेकोडिंग किया था सब पानी में रहा है कि मैंने रिकॉर्डिंग स्टाट किया ता सोचा कि टूढा कंटिन मिले का लेकिन कि वो ऊदर की भी आवाज जाएंगी किसे को स्टाइट गिया मैंने अ पिर देटाबेस को मिरा टेटाबेस टार्ट है एड लेट में डून धीं में फरस्ट पाम लोग चेक करेंगे कि या मेरा डेटाबेस और का でदों से मोड में नहीं है उसको चेक करने के लिए कमांड आता है I don't know प्रकर्णार स्वुक्या करें लीच्ट चांड टो मेरा डेटाब्स कुन से दिखा है इसका मतलब अभी मेरे डेटाबेस में कोई भीर कोकनindi बोने लेकि और ये जो आपको दृफके आपका पर लॉट mét challenge नहीं होता है hvis मतलब जहां नहीं होगे चाहिए सब सबसे पहले मुझे क्या करना है डेटाबेस को नो आरका लॉग मोड में डालना है उसके लिए हम लोग क्या करेंगे इसका एक और आप्षिन है सिलेक्ट लोग अंडर स्कोर मोड प्राम वी डॉलर डेटाबेस अगर मैं यह कमांड चलाता हूं तो भी मेरा डेटाबेस को से मोड में दिख रहा है no आरका लॉग नोॉड अब अब मुझे क्या करना इस डेटाबस को कुण से मोड में डालना है आर का लोग मोड़ सबसे पहले हमको डेटाबस को क्या करना पड़ेगा तो शटडाउन करने के पहले मैं समझता हो कि मैंने क्लाइन को पूछ लिया है कि भाई मैं इसने बजे अपना डेटाबस को क्या करने मैंने पूछ ले उसको तो सबसे पहले हम लोग क्या करें कि शट्डाउन इमेजे मैंने डेटापिक को शट्डाउन मार दिया अब मुझे क्या लगता है मेरे जो आर्काइलोग से वह कौन से लोकेशन पर स्टोर होने चाहिए वह डिफर्ड लोकेशन पर नहीं लेता हो मैं मैं क्या कुनगा mkdir hyphen p slash data slash archive यह लोकेशन मैंने बना दिया और इस लोकेशन को मुझे कहां पर पॉइंट करना है यहां पर करना है आर्काइलोग अब destination को change करना है तो सबसे पहले मैंने database को क्या कर दिया shutdown कर दिया अब database को आपको कुन से mode में डालना है माउंट स्टेज में startup माउंट जब आप database को start करते हो तो database तीन स्टेजस में से जाता है कौन सी कौन सी नो माउंट माउंट ओपन नो माउंट में कौन सी फाइल देखता है वह माउंट में control and open में डेटा फाइल से और ओनलान डिल अब मैंने database को माउंट में डाल दिया सबसे पहले हम लोग क्या बनें उसका destination सेट करते है अल्टर सिस्टम सेट लॉग आर्काइब डेस्ट डेस्ट अंडर्सकोर वन इक्वस्टू लोकेशन इक्वस्टू लोकेशन क्या है slash data slash archive slash data slash archive slash data slash archive scope equals to both इसका मतलब ये भी parameter है कुणसा parameter ये दो टाइप के parameters होते है कुणसे कुणसे dynamic and static ये कुणसा parameter होता कुणसा dynamic लॉग आरकाई एक कुश्त भी मेरा syntax में गर्णबड हो चुका है अल्टर सिस्टम से लागर काई डेस्ट यह देस्ट कि अंडर्सकूर वान इसके बाद में स्को इक्वल्स टू बोट ठीक है नहीं डेस्ट में इक्वल्स टू पिर यह वाला कमांड फिर इक्वल्स टू बोट अब अगर मैं आर्काई लॉस्ट करूंगा तो मेरा लोकेशन चेंज होगा लेकिन फिर मेरा डेटाबेस कुण से मौड मेंर क लौड में अभी मैंने डेटाबेस को ओपन किया था अब मेरा डीटा बेस आरकाइब लॉक्त करने तो कुछ सी बोड में आगया है आरकाइब मोड में अब में क judiciary करता है अब मैं सब्सकर नीज़ d Barbary सप्रें ना बंडिर टो अब मैं ञत्रें कर सकतीं कुछह करूंगा तो आपका लॉग स्विच होगा लॉग स्विच कव होगा जब आपका रिडोलोग ग्रूफ फुल हो जाएगा उस टाइम पे लेकिन आप मैनुवली भी लॉग स्विच कर सकते हो लाइक अगर मुझे फूर्स पुली करना है अल्टर सिस्टम स्वीच स्विच लॉग फाय लॉग फायश यह मैनियुवली मैंने स्विच माज दिया यह अगर आप जाके देखो गें तो जो भी है उसके अंदर वो सारे कि सारे आपकी आर है यह ऐता है क्या होता है। अभी आपको दिख रहा है ये मेरी डेटा फॉयल से क्या यह ग्यानखी से जैसे जैसे यूजर बहुत सारे करें जैसे जैसे यूजर बहुत सारी writes करें गा वैस वैसे ऑटमेटिकली लॉट्स समझे क्या क्योंकि देखो अगर मैं df-h slash data खुरूंगा तो मुझे क्या पता चल जाएगा slash data का size पता चल जाएगा let's consider मेरे slash data के अंदर 70 GB space available है तो इसका मतलब कितने आरकार लोग जा सकते एक पता हो गया उस जी Hm on is cache temperature है उस आरके लोग का बैकप हो गया उसा हरकार लोग को क्या करतेंगे डिलेट करें यह सो principally जब हम जब हम बैकंप के बारे में डिसकस कर रहे तो हमको एक और बैकप लेना है कूए सा छिस, talking आपको डेटापस को कुम सी मोड में डालना पड़ेगा तो को यहां पर यहांपे हो अच्छा लेट्स कंसीडर डेटा के अंदर पूरा का पूरा डेटाबेस मतलब यह स्लाइज डेटा फुल हो गया क्या दिखत होगी डेटाबेस आपका हंग स्टेटमेंट चला जाएगा हंग का मतलब क्या होता है पता है लेट्स कंसिडर अगर आपका कोई अप्लिकेशन का जॉब चल रहना वह भी बंद हो चाहेगा को आपका फुल नहीं होना चाहिए समझे क्या है अभी हमने क्या पड़ा कि फर्स्ट पर हो टो पूट यह डेटाबेस इन्टु दा आर्काइलोग मोड है सेकंड हमने यह चेक कि कि अगर आपका आर्कालोग डेशन फुल हो जाता है तो फिर आप लोगों का इंपैक्ट क्या ह जोगा और अगर फुल हो गया मतलाब होने के पहले रिकेॉशन इस बेटर तो हम लोग पकॉन सा करना पड़ेगा जो नंबर वे नंबर पर कॉल करने के बाद में, हम लोग क्या करेंगे, आपको पेड वाले everyday भी डाल देंगे, क्योंकि इसके बाद में बहुत सारा कंटेंट आने वाला है, लेकिन ये कंटेंट में, किसको मताऊंगा? आपको बताऊंगे, लेकिन आप लोगों को इसके लिए हमको क्या करना पड़ेगा सब्सक्राइब करना पड़ेगा I hope you guys have learned something valuable from this video Please do like, subscribe and share this channel You can also contact us for the paid training You can also comment interested if you want the more video like this